23 दिसंबर भारते किसान दिवादेश में किसान की इस्थिति देन्य हैं। किसान एक ऐसा मज़ूर है जो महनत करके भी दुखी है मजबूर है आज भारत में सबसे देन्य हालात किसान के हैं। लेकिन किसान के इस्थर में कोई स्था नहीं आया। इनकी इस्थिति हर बीते वर्ष के साथ देन्य होती जा रही है। किसान देश की नीव है जब इस नीव पर संकट आता है तो देश की आधा शीरा भिल जाती है। आज सबसे ज़्यादा जरूरत है कि कैसे किसान एवं किसानी के इस्थर को उपर उठाया जाए। कैसे देश को इस दिशा में आत्म निर्वर बनाया जाए। कि रिश्री प्राकर्ती किसी भी विध्यान के द्वारा वस में नहीं की जा सकती। इसके आगे सबी को पुटने टेगने ही पड़ते हैं। राष्टे किसान दिवस भारत के पूर परधान मंत्री चौदरी चरंडशिंग जो कि किसान थे और किसानों की दड़कन कहे जाते थे। उनके जन्म दिवस को किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है। किसान दिवस की स्थापना कब की गई। किसान दिवस का मैथ सुनने में लोगों को अर्जिव रखता है कि किसान दिवस की क्यार रशकता है। लेकिन इस बात को एक जशन के रूप में ना देखकर सभी महतुन दिवस हमारा उस तरह प्यान लेज जाने के लिए मनाये जाते हैं देखकी युवा एवं महानगर निर्वाशी अपने नेजी जिनकी में इस तरह व्यस्त हैं कि उन्हें देखके इस्तिती का भावी नहीं है वे ये बात समझ नहीं पा रहे हैं कि देश की इस तरह से किर्शी पर निर्वर है कैसे किशान की जिंती उनके लिए भी महत्तूर है ये सभी बाते सवज ने उन पर विचाल करने के लिए आज के यूवा के पास समय ही नहीं है ऐसे में किशान दिवस उन्हें ये सोचने पर मजबूर करता है और साइद केवल इस एक दिन के कारण देश का ध्यान उसोट जाता है दूसरी दिश्टिकोन उन किशानों के लिए है जो अपने निहायर मैसूस कर रहे हैं कहीं नकहीं किशान दिवस उन पर एक उमीद का दीपक जलाता है उन्हें ये ऐसास होता है कि वर अकेले नहीं यह देश उनके लिए खड़ा है किसान दिवस कैसे मनाया जाता है किसान दिवस के दिन उत्तर परदेश में छुट्टी रहती है। देश का अधिकांस केशान उत्तर भारत में है। जोधरी चरणशिंग भी वही के थे। इसलिए यह दिवस नहां बड़ी दूमदान से मनाया जाता है। यह थी ऐसे में उसकी रिपोर्ट।